डेली अपडेट में आप सभी का स्वागत है आपको एक ऐसी जानकारी देने वाले हैं जिसके बारे में आज आपको पता चलेगा कि आपकी लापरवाही से railway को कितना बढ़ा फाइदा हो रहा है आपकी लापरवाही कही न कहीं railway को बढ़ा फाइदा पहुंचा रही है इसमें एक जब आप reservation करते हैं 3rd AC का या फिर sleeper का और आप इंतजार में रहते हैं जब आपकी waiting ticket होती है कि कभी न कभी ये confirm हो जाएगी और आप confirm के इंतजार में बने रहते हैं और जब आप confirm ticket को cancel नहीं कराते या फिर confirm होने के बाद आप यातरा नहीं करते या फिर उसके बाद जब cancel भी कराते हैं तो भी railway को एक मोटी रिकब का फायदा मिलता है ऐसा ही आपको मैं बता दूँ कि यातरा बगेर कि ये ही railway उन लोगों से मोटी कमाई कर रहा है ये कमाई sleeper और 3rd AC में यातरा के इच्छक लोगों से की जा रही है ये वो लोग है जो वेटिंग लिस्ट में चल रहे टिकेट बुक कराने के बाद confirm होने की उमीद में आखरी मिनट तक उसे cancel नहीं कराते और चूक जाते हैं इतना ही नहीं railway के लिए वे यातरी और ज़्यादा फायदी मन्न है जोने किसी ना किसी कारणवस अपने confirm टिकेट को cancel कराना पड़ जाता है दोनों स्थितियों में railway की पौबारा है और लाखों करोड का हजजारों करोड का फायदा ये उठाता है अब देखना हैं कि एक बाद टिकेट बुक हो गई इसके बाद यात्री यात्रा करे या न करे railway को कोई नुकसान नहीं होता बलकि फायदे की संभावना और अधिक हो जाती है टिकेट लेने के बाद यात्री यात्रा करे तो railway को थोड़ी कमाई होगी लेकिन यदि यात्री confirm टिकेट को cancel करा दे अत्वा उसे वेट लिस्टेट टिकेट को cancel कराने का मौका ही न मिले तो railway को और अधिक फायदा होगा यानि आम के आम गुठलियों के दाम जबकि यात्री को चूना ही चूना एक RTI के कारकरता के सवाल के जवाब में railway के Center of Railway Information System ने बताया कि एक जनवरी 2017 से 31 जनवरी 2020 के तीन वरसों की अवदी में railway ने टिकेट कैंसल न कराने वाले यात्रियों से साड़े नौ करोड से अधिक यात्रियों से 4,335 करोड से ज़्यादा की रकम जोटाई है ये ऐसी रकम है जिसके बदले में railway ना तो कोई वास्तविक सेवा परदान की और ना ही किसी तरह का खर्च किया इन यात्रियों की बस इतनी गलती थी कि उन्होंने कंफर्म होने की उम्मीद में टिकेट खरीदा परंतु वो आखरी समय तक वेट लिष्टेड ही बना रहा इन्हें या तो टिकेट कैंसल कराने का समय नहीं मिला अथवा कैंसल कराने की हिम्मती नहीं होई दरसल पिछले 10-12 सालों में railway ने cancellation नियमों को इतना सक्त और महगा बना दिया है कि टिकेट कंफर्म होने पर अधिकांस लोग उसे कैंसल कराने के बजाए दूसरी तिथी या ट्रेन में बुकिंग करना अथवा बस या विबान का विकल्प चुनना अधिक पसंद करते हैं लेकिन लोगों की यही मजबूरी है railway के लिए यह वरदान बन गई इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि एक जनवरी 2017 से 31 जनवरी 2020 की तीन साल की अबदी में railway को अकेले कैंसलेशन चार्ज या अकेले निरस्ती करण के तौर पर 4684 करोड का राजस्व हासिल हुआ है इन दोनों ही तरह के टिकेट में उसे रद नहीं कराने वाले कंफर्म होने के बाद रद कराने वाले या वालों से railway को कुल 9,019 करोड रुपे की आमदनी होई अब railway ने ये पैसा अधिकान से था सामान और निम्न मध्यमवर्ग के लोगों से ही हासिल किया है जिन्होंने ट्रेन के सिलीपर अथवा थड एसी दरजी की सफर की उमीद में टिकेट लिया था अब आप सोचिए कि आपकी लापरवाही से भी railway को बहुत बड़ा फाइदा हो रहा है कही न कहीं आपकी लापरवाही या आपकी मजबूरी railway को एक मोटा फाइदा पहुचा रही है लगातार ऐसी ही जानकारी के साथ मेरे साथ बने रही है और नित नई जानकारी मिलती रहेगी डेली अपडेट का मतलब है लगातार अपडेट रहना नमस्कार